नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel Exam store. Exam store channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं UP SCHOLARSHIP रिलेटेड। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को अभी तक जो नहीं किया है वो करना होगा, तब जाके जो है आपके अकाउंट में स्कॉलरशिप आएगी। क्या करना होगा आपको मैं यहाँ पे दिखाता हूँ। समाज कल्याण अधिकारी ने क्या दी है बड़ी खबर, उसके बारे में भी मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर आपका फॉर्म सस्पेक्ट है तो इस तरीके से सही हो सकता है आपका स्टेटस, और सभी छात्र क्या करें, अपना डीबीटी जो है इनेबल करा ले, ताकि उन लोगों का जो है छात्रवृत्ति उनके अकाउंट में आ सके। तो चलिए हम लोग जान लेते हैं गाइस। जो भी लोग चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे और बेल बटन पर क्लिक कर देंगे। आपके एक सब्सक्राइब से Exam store के प्रति आपका प्यार और भी बढ़ जाता है, तो कृपया इस प्यार को और बढ़ाएँ। दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कि छात्रवृत्ति नहीं मिली तो दो दिनों में दुरुस्त कराएं तकनीकी खामी। यानी जो है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कि जिन लोगों की छात्रवृत्ति अभी तक नहीं मिली है तो दो दिन में वो लोग क्या कर सकते हैं, दुरुस्त करा सकते हैं। उसके बाद जो है आप लोग का स्कॉलरशिप फिर बाद में करेक्शन नहीं होगा। समाज कल्याण विभाग की सभी लाभार्थियों से डीबीटी विकल्प सक्रिय कराने की अपील। दसमोत्तर कक्षाओं के ऐसे विद्यार्थी जिन्होंने छात्रवृत्ति या शुल्क प्रतिपूर्ति की धनराशि खाते में हस्तांतरित नहीं होने की शिकायत है तो इसे लेकर जिला समाज कल्याण विभाग से संपर्क करें। देख सकते हैं कि जिन लोगों का जो है छात्रवृत्ति धनराशि खाते में हस्तांतरित नहीं हो रहे हैं तो उन लोगों ने क्या किया है, शिकायत को लेकर जिला समाज कल्याण विभाग में संपर्क किया है। ये समाज, ये समस्या उन विद्यार्थियों को आ रही जिन्होंने अपने बैंक खाते से डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र यानी डीबीटी विकल्प सक्रिय या एक्टिवेट नहीं कराया है। यहाँ आप देखेंगे जिला समाज कल्याण अधिकारी ने सभी लाभार्थी विद्यार्थियों से डीबीटी विकल्प एक्टिवेट कराने की अपील की है। जनपद में तमाम ऐसे विद्यार्थी हैं जिनके खाते में अभी तक छात्रवृत्ति या शुल्क प्रतिपूर्ति की धनराशि नहीं पहुंच सकी है। ये विद्यार्थी पोर्टल पर जब जांच करते हैं तो उन्हें विभिन्न संदेश प्राप्त होते हैं। इनमें प्रमुख है UID never enable, UID inactive for DBT beneficiary based on account but UID is invalid है। साथ ही जिला स्तरीय कमेटी द्वारा रिजेक्ट कर दिए जाने के भी मैसेज मिल रहे हैं। जिला समाज कल्याण अधिकारी शैलेंद्र कुमार गौतम ने बताया है कि जिन विद्यार्थियों को यह संदेश दिख रहा है वह अपने खाते से आधार लिंक करा ले, साथ ही बैंक के माध्यम से डीबीटी विकल्प सक्रिय करा ले।
डीबीटी विकल्प सक्रिय होने के बहत्तर घंटे बाद किसी नज़दीकी ग्राहक सेवा केंद्र पर जाकर आधार नंबर का इस्तेमाल करते हुए धन निकासी या जमा कराए। तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो है आपको चेक करना है कि क्या आपका डीबीटी इनेबल हुआ है या नहीं। आपको क्या करना है, किसी भी ग्राहक सेवा केंद्र पे जाना है और वहाँ पे अपना आधार नंबर से जैसे थंब लगा के आप लोग पैसे निकाल सकते हो आधार के द्वारा, तो आपको बस आधार नंबर, ताकि आपको ये भी पता चल जाए कि, कि आपका आधार जो है उससे लिंक है या नहीं। इसके बाद उनके खातों में छात्रवृत्ति या शुल्क प्रतिपूर्ति की धनराशि पहुंच जाएगी। जिला समाज कल्याण अधिकारी ने बताया है कि 22 फरवरी तक छात्रवृत्ति के आवेदन की त्रुटियां ठीक हो सकती है, जिससे संबंधित विद्यार्थी करा सकते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे तमाम तरीके की जो जो परेशानियाँ आपके स्टेटस में शो रही हैं वो सब कुछ इस वीडियो में मैंने आपको दिखा भी दिया है। साथ में मैंने बहुत सारे स्टूडेंटों को एप्लीकेशन के बारे में भी बताया है। जिन लोगों ने एप्लीकेशन नहीं देखा है वो लोग TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन कर ले, वहाँ पे आपको एप्लीकेशन प्रोवाइड कर दिया गया है। आप एक बार बस एप्लीकेशन लिख देंगे, आपको वहाँ पे मिल जाएगा। बाकी आपको ये देखिए एप्लीकेशन है, कैसे लिखना है मैं आपको दिखा देता हूँ। समाज कल्याण ऑफिस के लिए अगर लिखते हैं आप, सेवा में जिला समाज कल्याण अधिकारी अकबरपुर अंबेडकर नगर यूपी। सब्जेक्ट आपका क्या रहेगा इसमें, छात्रवृत्ति फॉर्म अग्रसरित करने के संबंध में। महोदया, सविनय निवेदन है कि प्रार्थी एक्स वाई जेड जो भी हो, सना फितना और बीएड द्वितीय वर्ष की शिक्षा शिंगारी देवी स्मारक स्नातकोत्तर महाविद्यालय रामनगर अंबेडकर से प्राप्त कर रहा हूँ। मेरी छात्रवृत्ति आवेदन पत्र की स्थिति में result not declare at attendance percentage less than 75%, enrolment roll number marks not match with university uploaded data दिखा रहा है, जबकि प्रार्थी एक्स वाई जेड बीएड प्रथम वर्ष में विश्वविद्यालय द्वारा जारी किए गए अंक पत्र को संशोधन के दौरान छात्रवृत्ति फॉर्म में संलग्न कर दिया गया था और संबंधित संख्या में 2021-22 में भी दिया है, अटेंडेंस में भी दिया है। अतः आपसे विनम्र निवेदन है कि मेरी समस्या का समाधान करें, मेरे आगे की शिक्षा में एक सहायक भूमिका निभाएं और प्रार्थी के छात्रवृत्ति फॉर्म को प्रेषित करने की कृपा करें। अब यहाँ पे देख सकते हैं आपको क्या करना है, अपना ये यहाँ पे प्रार्थी का वो रहेगा, उसके बाद बीएड का जो विभाग अध्यक्ष है वहाँ का मुहर रहेगा, साथ में डेट आपको यहाँ पे डाल देनी है और प्रिंसिपल का सिग्नेचर भी ले लेना है। ठीक है, इस तरीके से जो आप कर सकते हैं। तो जिन लोगों का U I D never enable है उसके लिए डीबीटी आप लोग करा सकते हैं। और आप लोग कैसे जांच करना है इसके बारे में मैंने आपको बताया है। किसी भी ग्राहक सेवा में आप जाइए और वहां से आधार के द्वारा जो है अपने अकाउंट से पैसे ट्रांसफ़र कीजिए या जमा कीजिए, ताकि आपका जो है इससे भी हो जाएगी। और यहाँ पे नोटिस भी आ गई है कि 21 फरवरी तो 10 बजे से 5 ही बजे तक जो है आप लोग इसको ज़रूर से ज़रूर जितना हो सके जल्द से जल्द दोस्तों करा लीजिए, ताकि आप लोगों का जल्द से जल्द छात्रवृत्ति आपके अकाउंट में आ सके। ठीक है, बाकी और भी आपको जानकारी दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कि छात्रवृत्ति के लिए आधार से लिंक कराए खाता, जो कि अमर उजाला का है। इन विद्यार्थियों को करना होगा इंतजार। चलिए मैं आपको सब कुछ बता देता हूँ। जिला समाज कल्याण अधिकारी वशिष्ठ नारायण सिंह ने बताया है कि कुछ विद्यार्थियों को पोर्टल पर pending at district scholarship committee status दिखा रहा है। समाज कल्याण विभाग, पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग, यानी सभी लोगों का जो भी है कैटेगरी वाइज उन लोगों का सबका समाज कल्याण ऑफिस अलग अलग है। जैसे पिछड़ा वर्ग का अलग है, ओबीसी ओबीसी यानी पिछड़ा वर्ग का अलग है, और साथ में जनरल की बात करें तो उन लोगों का अलग है। अल्पसंख्यक वालों कल्याण विभाग से संबंधित इन सभी विद्यार्थियों के लिए शासन ने गाइडलाइन जारी की है और गाइडलाइन के अनुसार सभी विद्यार्थियों को डेटा जो है 20 मार्च तक जनपद स्तर में फॉरवर्ड कर दिया जाएगा। यानी जिन विद्यार्थियों का इस तरीके का प्रॉब्लम है तो उन लोगों का डेटा कब तक फॉरवर्ड किया जाएगा, 20 मार्च तक कर दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, और भी कोई जानकारी आप चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और आपको जो है हमारी टीम द्वारा पूरी तरीके से सहायता की जाएगी। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कि 17 फरवरी 2022 को जो है छः हज़ार नौ सौ बत्तीस रुपये अमाउंट जो है क्रेडिट हुए हैं और यहाँ पे लिख रहा है यूआईडी एज पर बैंक, यानी इनका यूआईडी अभी इनेबल नहीं है। तो इस।